नमस्कार आप सभी का। दोस्त, जैसा कि लास्ट टाइम हमने दो वीडियो शूट किया था जिसमें कि syllabus का डिस्कशन हम लोग कर रहे थे, क्योंकि किसी भी एग्ज़ाम की अगर हम तैयारी कर रहे हैं तो उसका syllabus हमें सबसे पहले बखूबी पता होना चाहिए कि आखिर syllabus में क्या है और उस syllabus के अंदर में क्या-क्या टॉपिक हैं, सब टॉपिक हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको सबसे पहले पता होना चाहिए। और साथ ही साथ इस बात का भी आपको पता होना चाहिए कि उस syllabus में कौन-कौन से चीज़ें किस तरह से सवाल पूछे जाएंगे और कौन सा सेक्शंस होगा, कितने क्वेश्चंस जो होंगे वे कितने नंबर के वेटेज रखेगा, इन सारी चीज़ों को लेकर के इस वीडियो में पूरा डिटेल से चर्चा करेंगे। क्योंकि आप जितना महत्वपूर्ण रखते हैं सारे टॉपिक को, सारे सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए समय, उससे भी कहीं ज़्यादा इम्पोर्टेंट आपके लिए यह बात भी हो जाता है कि आपको अपना syllabus भी आपके माइंड में बिल्कुल मेमोराइज्ड होना चाहिए। कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं, जैसा कि लास्ट टाइम हम लोगों ने फर्स्ट वीडियो में दे देखा कि सबसे पहले आपको एक तो क्वालिफाइंग नेचर का पेपर पास करना होता है जो जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश था। सेकंड पेपर में हम लोगों ने देखा कि उसमें आपको लिटरेचर्स है, यानी लैंग्वेज एंड लिटरेचर, जिसमें कि आप कोई भी उसमें ऑप्शनल है, आप चूज़ कर सकते हैं, आपके पास ऑप्शंस होते हैं, चॉइस होते हैं। लेकिन अब जो आपके पास जो चार पेपर हैं वो आपके कंपलसरी पेपर हैं। ये आपको इसमें कोई भी चीज़ें आपको सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है कि आप लैंग्वेज और लिटरेचर्स की तरह से आप अपने अकॉर्डिंगली आप सेलेक्ट कर लिए लैंग्वेज को, उसके बाद आप अपना तैयारी कर रहे हैं। लेकिन अब जो चार पेपर हैं, तीन, चार, पाँच, छः, ये सारे जो पेपर हैं आपको खुद सभी को देना है, सभी एस्पिरेंट्स को देना है, अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट नहीं करना है। उसमें है क्या कि आप खोरठा, नागपुरी, पंचपरगनिया, ये सब सारी चीज़ें चेंज कर सकते थे, चूज़ कर सकते थे। चलिए हम बात करते हैं पहले पेपर थर्ड का। पेपर थर्ड जो है आपका सब्जेक्ट के रूप में वो है सोशल साइंस। सोशल साइंस में आपको दो भाग में बांटा गया है, एक तो हिस्ट्री और दूसरा ज्योग्राफी का। ये जो टोटल जो मार्क्स होगा वो 200 मार्क्स का है और आपका टाइम जो होगा एग्ज़ाम लिखने का वो आपका तीन घंटे का होगा। ये बात सबसे पहले आपके पास क्लियर होनी चाहिए। साइंस का जो आपका डिस्टिंक्शन सेक्शन है, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं डिस्टिंक्शन सेक्शन है, वो आपका हिस्ट्री है और ज्योग्राफी है, और प्रत्येक सेक्शन से आपको हंड्रेड क्वेश्चंस, हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे। यानी आपका हिस्ट्री से हंड्रेड और ज्योग्राफी से हंड्रेड क्वेश्चन, यानी दो सौ मार्क्स के यहाँ से क्वेश्चंस आएंगे। यहाँ तक अगर समझ गए होंगे तो आप देखिए कि हर एक कैंडिडेट को क्या है कि आंसर करना है, जिसमें कि एक सेक्शन आपका जो है कंपलसरी होगा। इसमें भी आपके पास कुछ ऐसे सेक्शन है जिसमें आप चूज़ कर सकते हैं कि आपको जिस सब जिस सेक्शंस का क्वेश्चन अच्छा से समझ में आ रहा है उसको आप कर सकते हैं। लेकिन इसमें एक सेक्शन से जो आपको कंपलसरी रहेगा, यानी प्रत्येक सेक्शन से एक तो कंपलसरी सेक्शन रहेगा और उसी सेक्शंस में आपको दो ऑप्शनल क्वेश्चंस रहेंगे। यानी एक सेक्शंस में आपको तीन क्वेश्चंस करने जिसमें कि एक कंपलसरी है और दो आपके पास ऑप्शनल है। तो आपका हिस्ट्री में इसी तरह हो गया, ज्योग्राफी में इसी तरह हो गया। तो टोटल मिला करके आपको सिक्स क्वेश्चंस करने हैं, जो यहाँ पे लिखा हुआ है, सिक्स क्वेश्चंस आपको करने हैं। यहाँ पे जो कंपलसरी सेक्शंस है दोस्त इस पेपर में, उसमें आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहेंगे, आपका दस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहेगा, दस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहेगा और प्रत्येक क्वेश्चंस का जो वैल्यू होगा मार्क्स का वो दो मार्क्स का, यानी ट्वेंटी मार्क्स का आपका क्वेश्चंस होगा, जो आपका है, यानी बीस नंबर इसमें रहेगा। आपका जैसे हिस्ट्री है तो हिस्ट्री में से आपको कंपलसरी पेपर में दस क्वेश्चंस रहेंगे जो आपको कंपलसरी है, उसमें कोई आपको ऑप्ट करने का ऑप्शन नहीं रहेगा, चूज़ करने का ऑप्शन नहीं रहेगा। ये बीस बीस मार्क्स के यहाँ से रहेंगे। इसी तरह से ज्योग्राफी की बात करें तो ज्योग्राफी में भी आपके पास दस क्वेश्चंस रहेंगे जो आपका दो नंबर के रहेंगे, यानी बीस नंबर यहाँ से, यानी बीस बीस चालीस नंबर आपका ऑब्जेक्टिव हो गया जो कंपलसरी है। आपका दो सौ में से चालीस नंबर आप माइनस कर दीजिए तो वन सिक्सटी अब बच गया। वन सिक्सटी मार्क्स आपके कैसे होंगे उस चीज़ को देखते चलिए। आपके पास जो क्वेश्चंस है वहाँ पे आपको चार सेक्शंस होंगे और उस सेक्शंस के भी आपके सब सेक्शंस होंगे। अब उसमें से आपको जैसे हिस्ट्री का है, ज्योग्राफी का है, उसमें आपको जो लगता है कि आपको जो लग रहा है कि इस चार सेक्शंस में, चार सेक्शंस में आपको जो दो सेक्शंस आपको लग रहा है कि हम मुझे मेरे पकड़ में है, तो ये दोनों सेक्शंस को आप कर सकते हैं। इसमें आपको क्या करना है, दो क्वेश्चंस यहाँ से, दो क्वेश्चंस यहाँ से, आपको दो क्वेश्चंस, दो क्वेश्चंस यहाँ से करना है, यानी आपका जो प्रत्येक क्वेश्चंस का जो वैल्यू होगा वो आपका बीस, चालीस मार्क्स का होगा, चालीस मार्क्स का होगा। तो आप समझ लीजिए कि दो क्वेश्चंस करेंगे तो आपका एटी मार्क्स का होगा क्वेश्चन। आपका दो क्वेश्चंस सेलेक्ट करेंगे हिस्ट्री से तो चालीस नंबर का होगा, तो ये आपका अस्सी नंबर का हो जाएगा। इसी तरह से ज्योग्राफी की बात करें, ज्योग्राफी में भी आपको दो क्वेश्चंस करने हैं। जो भी आपको लग रहा हो कि ये क्वेश्चंस मैं अच्छे से कर सकता हूँ, उस क्वेश्चंस को आप वहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। ये कंपलसरी नहीं है, आपके पास ऑप्शंस रहेंगे, चार ऑप्शंस रहेंगे, चारों ऑप्शंस में आपको जो अच्छा लगता है उसमें से। और साथ ही साथ इसमें भी आपका अस्सी नंबर, अस्सी अस्सी एक सौ साठ नंबर और उधर ऑब्जेक्टिव का चालीस नंबर था, यानी दो सौ नंबर हो यहाँ तो। इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि आंसर करने से पहले इन सब चीज़ों को आपको आना चाहिए। अब देखिए हम सब बात कर लेते हैं हिस्ट्री का, क्योंकि देखिए मैंने आपको पहले भी बताया कि जितना इंपॉर्टेंट आपका syllabus को पढ़ना है, टॉपिक को पढ़ना है, उससे ज़्यादा कहीं इंपॉर्टेंट है आपको syllabus को भी समझना। इसको भी आप एक प्रकार से लेक्चर की तरह ही इसे समझिए और इसको एक, एक समझिए कि मैं क्लास ही अटेंड कर रहा हूँ, उस तरह से सारी चीज़ों को पहले समझिएगा। तो हंड्रेड मार्क्स का क्वेश्चन है जो आपका, वो आपका हिस्ट्री पोर्शन से। हिस्ट्री में कौन-कौन से आपको चीज़ें पढ़ना है, आपको एंशियंट हिस्ट्री यानी एंशियंट पीरियड के बारे में पढ़ना है, मेडिवल पीरियड के बारे में पढ़ना है, मॉडर्न हिस्ट्री यानी मॉडर्न पीरियड के बारे में पढ़ना है और हिस्ट्री ऑफ झारखंड और झारखंड के हिस्ट्री के बारे में पढ़ना है। इसमें कौन-कौन से टॉपिक हैं थोड़ा बहुत हम लोग देखते हुए चलते हैं।
एंशिएंट जो हिस्ट्री में बात करें तो Indus valley civilization very very important, इससे आपको पढ़ना है, इसका ओरिजिन पढ़ना है, इसका antiquity and extension, authorship and main features. कहने का मतलब जो सिंधु घाटी सभ्यता है उसकी उत्पत्ति कैसे हुआ, उसका पुरातत्व के बारे में पढ़ना है, उसका विस्तार, साहित्यकार और मुख्य मुख्य जो चीज़ें इसमें फैक्ट हैं, सारी चीज़ों को आपको पढ़ना है। नेक्स्ट है कि origin of, origin of Aryan, Aryan जो आपका आर्यों का उत्पत्ति। नेक्स्ट है antiquity and stratification of Vedic literature, society, economy and religion during early Rigveda period. यानी आपको ऋग्वेद के समय की जो अर्ली पीरियड था उसमें जो भी चीज़ें आपको पढ़ना है, यहाँ पे देख लीजिए क्या क्या पढ़ना है। उस टाइम का सोसाइटी कैसा था, इकोनॉमिक सिचुएशंस कैसे थे, रिलीजियस किस तरह से था। आगे क्या है कि आपको लिच्छवी के बारे में पढ़ना है, Licchavi and their republican constitution, यानी लिच्छवी और गणतंत्रात्मक गठन के बारे में पढ़ना है। नेक्स्ट है rise of Magadha empire, Magadha empire का कैसे उदय में आता है इसके बारे में। फिर आपका मौर्य, मौर्य के बारे में पढ़ना है, मौर्य जो एक्सटेंशन कैसे हुआ, कलिंगा वार के बारे में पढ़ना है इसी में। इट्स इम्पैक्ट अशोका धम, अशोक का जो धम है उसके बारे में पढ़ना है। फॉरेन पॉलिसी क्या था, development of art and architecture during the Maurya period, Maurya period के समय में किस तरह का आर्ट और आर्किटेक्चर का डेवलपमेंट हुआ। नेक्स्ट है कुषाणास, कुषाणास के बारे में पढ़ना है और इसका एक्सटेंशन पढ़ना है, एम्पायर का, रिलीजियस पॉलिसी क्या था, development of art and architectures and later during Kushanas period. तो कुषाणा पीरियड के टाइम पे किस तरह से यहाँ पे सारी चीज़ों का एक्सटेंशन हुआ एम्पायर का, रिलीजियस पॉलिसीज़ क्या क्या थे और डेवलपमेंट किस तरह से हुआ आर्ट एंड आर्किटेक्चर्स का, इन सारी चीज़ों को आपको पढ़ना है। केवल आप देखते चलिए टॉपिक क्या क्या पढ़ना है आपको। उसके बाद आप अगर बात करें तो गुप्ता पीरियड की बात करेंगे, गुप्ताज का, तो इसका extension of empire, development of language and literatures, art and architecture during the Gupta period. Next है आपका हर्षवर्धना, हर्षवर्धना के बारे में पढ़ना है। इसका जो last great Hindu rulers of northern India, rural achievements during his period, Harshavardhana के बारे में पढ़ना है। टॉपिक को समझते चलिए। नेक्स्ट है चोलास के बारे में पढ़ना है। इसका maritime activities in South East Asian country, Chola administration, art and architecture, इसके बारे में पढ़ना है। आपके पास अगर नोट्स तो हो तो आप देखते ही चलेंगे, सारी चीज़ों को आप लिख लीजिए, डेली उसको देखते रहिए पहले एक दो बार, जब तक कि सारी चीज़ें आपको मेमोराइज्ड नहीं हो जाता है।
नेक्स्ट सेक्शन से पहले एक और आपको पढ़ना है यहाँ पे cultural achievements of Pallav, Pallav के, पल्लवों के जो सांस्कृतिक, सांस्कृतिक उपलब्धियाँ थी उसके बारे में आपको पढ़ना है। इसके नेक्स्ट सेक्शंस की बात करें, यानी जो पेपर फर्स्ट हिस्ट्री का है, तो सेकंड में है आपका मेडिवल पीरियड, जो मध्यकालीन भारत है उसके बारे में पढ़ना है। इसमें है कि, कि अरब का जो आक्रमण हुआ है भारत पर, the Arab invasion of India. Next है कि Ghazni invasion of India, Ghazni का आक्रमण, अरब का आक्रमण, दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ना है। उसके बाद मंगोल इन्वेजन के बारे में पढ़ना है कि मंगोल का जो भारत पर जो आक्रमण है उसके बारे में, रिलीजियस मूवमेंट जिसमें कि आपका सूफीज्म पढ़ना है और भक्ति मूवमेंट पढ़ना है। नेक्स्ट है आपका down of new Islamic culture, Islamic culture का कैसे आपका उदय होता है इसके बारे में आपको पढ़ना है। नेक्स्ट है आपका मुगल के बारे में, मुगल जो है इसका फर्स्ट बैटल हुआ पानीपत का, उसके बारे में पढ़ना है। अचीवमेंट्स ऑफ शेर शाह सूरी के बारे में पढ़ना है, consolidation systems of Mughal empire, establishment of Jahangiri sorry jagirdari और मनसबदारी सिस्टम, ये सारी चीज़ों को आपको पढ़ना है। नेक्स्ट देखें टॉपिक में तो क्या है कि राइज ऑफ मराठा, मराठा का किस तरह से उदय होता है और उसका अचीवमेंट्स क्या रहता है शिवाजी का, और नॉर्थवर्ड एक्सपेंशन, इसका जो, जो आगे का जो विस्तार होता है मराठा का नॉर्थवर्ड में और इसका डाउनफॉल कैसे होता है, इन सारी चीज़ों को भी पढ़ना है। आगे हम मॉडर्न हिस्ट्री की बात करें दोस्तों, मॉडर्न हिस्ट्री में आपको देखना है कि बिगिनिंग ऑफ यूरोपियन सेटलमेंट, जो अंग्रेज़ों का जो सेटलमेंट यहाँ पे कैसे स्टार्ट होता है यूरोपियन का, उसमें अंग्रेज़ ही केवल नहीं बहुत पुर्तगाली वगैरह भी बहुत सारे, तो इन सारी चीज़ों को भी आपको देखना है कि अलग-अलग जो यूरोपियन कंट्री के जो लोग आए थे इन सारी चीज़ों के बारे में पढ़ना है। इसका ग्रोथ कैसे हुआ, ईस्ट इंडिया कंपनी का एस्टेब्लिशमेंट हुआ, कंसोलिडेशन ऑफ ब्रिटिश पावर किस तरह से यहाँ पे आधिपत्य जमाया अपना, बैटल ऑफ प्लासी का, बक्सर का, control over the Mysore and subsidiary alliances और doctrine of lapse and doctrine of escheat. Next है दोस्त टॉपिक आपके पास कि सोशल रिफॉर्म्स, बहुत सारे ऐसे सोशल रिफॉर्म्स हुए हैं मॉडर्न हिस्ट्री में जो पढ़ेंगे हिंदू कम्युनिटी में, हिंदू कम्युनिटी वाला पहले पढ़ना है तो इसमें ब्रह्म समाज के बारे में पढ़ना है, आर्य समाज के बारे में, रामकृष्ण मिशन के बारे में, प्रार्थना समाज के बारे में और थियोसॉफिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि resistance, resistance to colonial rule, colonial rule जो था यानी औपनिवेशिक शासन था उसके प्रति जो भी प्रतिरोध हो रहा था, जो विरोध हो रहा था, पीजेंट, ट्राइबल्स, कल्चरल रेजिस्टेंस और रिवोल्ट ऑफ 1857, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये सब चीज़ों को देखना है। सोशल रिफॉर्म की बात करें तो social reform, uh, movements in Muslim, अभी हम लोगों ने हिंदू को देखा था पहले, अब यहाँ पे क्या है मुस्लिम का, तो उसमें भी वहाबी मूवमेंट और ये आपका अलीगढ़ मूवमेंट, इसके बारे में पढ़ना है। नेक्स्ट हम देखें कि struggle of rising, struggle of, struggle of rising किसके लिए है, तो ये वुमेन्स स्टेटस के लिए है, वुमेन स्टेटस के लिए एबोलिशन ऑफ सती प्रथा जो भी है, उसके बाद विडो मैरिज एक्ट के बारे में पढ़ना है, कंसेंट बिल के बारे में पढ़ना है, और स्ट्रेस ऑन फीमेल एजुकेशन, जो फीमेल एजुकेशन को लेकर के जो भी चीज़ें कमियां थी उसके बारे में क्या क्या रिफॉर्म किए गए हैं। नेक्स्ट है जो आपका वो land revenue administration under the British rule, land revenue system से आपको पढ़ना है, परमानेंट सेटलमेंट के बारे में, रैयतवाड़ी के बारे में, महालवाड़ी के बारे में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये सब चीज़ें। टैक्सेशन सिस्टम आपको पढ़ने हैं जो during the period of British era के टाइम पे जो था। राइज ऑफ नेशनलिज्म, कैसे अब एक प्रकार से नेशनलिज्म उभर करके आता है इंडिया में और ये नाइनटीन सेंचुरी में किस तरह की चीज़ें, तो इन सारी चीज़ों को देखना है, जिसमें कि आपका फॉर्मेशन होता है नेशनल कांग्रेस का, इंडियन नेशनल कांग्रेस का, मॉडरेट एंड एक्सट्रीमिस्ट स्वदेशी मूवमेंट होता है, होम रूल लीग होता है, उसके बाद खिलाफत आंदोलन, इन सारी चीज़ों को भी आपको पढ़ना है। नेक्स्ट है महात्मा गांधी और महात्मा गांधी के साथ में जो मास पॉलिटिक्स यानी मास मूवमेंट वगैरह जो हुए थे उसके बारे में, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट और civil disobedience movement and quit India movement, इसे भी पढ़ना है। ये हम बात कर रहे हैं मॉडर्न हिस्ट्री का। नेक्स्ट है कि partition of India and its consequences, जो भारत का जो विभाजन हुआ उसके बारे में पढ़ना है और उसके क्या-क्या परिणाम हुए, क्या-क्या उसके कंसिक्वेंसेस हुए। द आफ्टर इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस के बाद में क्या-क्या हुआ, तो इंटीग्रेशन ऑफ प्रिंसली स्टेट, कैसे कैसे प्रिंसली स्टेट को ऑर्गेनाइज किया गया, सभी को एक प्रकार से इंटीग्रेट किया गया। लिंग्विस्टिक जो रीऑर्गेनाइजेशन स्टेट होता है ना, इन सब चीज़ों को पढ़ना है। Non aligned policy under the Nehru and Indira Gandhi, liberation of Bangladesh, Bangladesh का भी आज़ाद होना। आगे बात करें हिस्ट्री ऑफ झारखंड का। अब हम लोगों ने तीन सेक्शंस को देखा, क्या क्या मेन मेन टॉपिक है, क्योंकि जब भी आप तैयारी कर रहे हैं तो मेन मेन टॉपिक को पहले आप देखिए और उसको बहुत अच्छे से पढ़िए। पढ़ने से पहले आप उसका नोट्स भी बना करके रखिए, क्योंकि नोट्स जो है बहुत कम समय में आपका रिवीजन हो जाएगा और आपको लिखने में बहुत आसानी भी होगा। झारखंड इतिहास के बारे में बात करें, झारखंड का हिस्ट्री के बारे में, तो सबसे पहले आपको पढ़ना आदि धर्म के बारे में, जिसमें कि आपको सरना कल्चर के बारे में पढ़ना है। नेक्स्ट है कॉन्सेप्ट ऑफ सदान, सदान कौन है और इसका इमरजेंस जो है एक प्रकार से नागपुरिया लैंग्वेज में कैसे हुआ, दो टॉपिक हो गया यहाँ पे आपको। नेक्स्ट है आपका ट्राइबल रिवॉल्ट्स इन झारखंड, झारखंड में जो जनजातीय विद्रोह हुए हैं उसके बाद नेशनलिस्ट स्ट्रगल और यहाँ पे जिस तरह से राष्ट्रवादी संघर्ष हुए हैं उसके बारे में, बिरसा मूवमेंट के बारे में पढ़ना है, बिरसा आंदोलन के बारे में, ताना भगत मूवमेंट यानी ताना भगत के आंदोलन के बारे में पढ़ना है, फ्रीडम मूवमेंट इन झारखंड और झारखंड में जो स्वतंत्रता को लेकर के जो भी आंदोलन हुए हैं उसके बारे में पढ़ना है। तो ये था हमारा कंप्लीट हंड्रेड मार्क्स का फर्स्ट जो हिस्ट्री पेपर है।
हिस्ट्री पेपर है उसका हंड्रेड क्वेश्चंस का syllabus पूरा का पूरा। अब हम लोगों ने पेपर थर्ड का हंड्रेड क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिया है, syllabus के अकॉर्डिंग क्या क्या पढ़ना है। अब हम लोग देखते हैं ज्योग्राफी का जो आपका हंड्रेड क्वेश्चंस आएंगे ज्योग्राफी सेक्शन में। फिर उसी तरह से है, इसमें भी दस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहेंगे आपके पास, दो दो नंबर के, जो आपको बीस नंबर का वेटेज होगा। अब अस्सी नंबर जो बच जाता है आपके पास, वहाँ भी आपके पास दो ऑप्शन क्वेश्चंस के रहेंगे, जिसमें कि चालीस नंबर का रहेगा और ये भी आपका अस्सी नंबर का क्वेश्चंस होगा, लिखना है। तो इसमें कौन कौन सा सब्जेक्ट सेक्शंस हैं दोस्त, इसमें आपको फिजिकल ज्योग्राफी पढ़ना है, उसके बाद आपका फिजिकल एंड ह्यूमन ज्योग्राफी पढ़ना है, इंडिया के बारे में पढ़ना है sir, natural resources of India, इसका डेवलपमेंट और इसका यूटिलाइजेशन कैसे होना है, ये तो टॉपिक है, सब टॉपिक भी देखेंगे हम लोग। नेक्स्ट है कि geography of Jharkhand and utilization of its resources, Jharkhand का जो ज्योग्राफी है और उसमें जो रिसोर्सेस है, जो मिनरल्स है, उसका किस तरह से यूटिलाइजेशन होता है। नेक्स्ट है ज्योग्राफी, फिजिकल ज्योग्राफी, जो हम लोगों ने फर्स्ट में इसको जनरल प्रिंसिपल भी बोलते हैं। क्या बोल रहा है कि पहले हम लोगों को जानना है कि evolution of earth, evolution origin and evolution of earth के बारे में, उसके बाद interior of the earth, earth पृथ्वी के आंतरिक संरचना के बारे में, Wegener's continental drift theory, plate tectonic volcanoes, earthquake and tsunamis, ये आपको फर्स्ट सेक्शंस के फर्स्ट सब टॉपिक है, इसको पढ़ना है। Major type of rocks, rocks के प्रकार पढ़ने हैं आपको, और देयर कैरेक्टरिस्टिक्स, उसके क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, evolutions and characteristics of land forms in fluvial, glacial, arid and karst region, ये सारी चीज़ों आपको पढ़ना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये चारों का चारों इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपके ऑब्जेक्टिव में भी आते हैं क्वेश्चंस। आगे है geomorphic process, very very important. Geomorphic process में आपको वेदरिंग पढ़ना है, मास वेस्टिंग पढ़ना है, erosion, deposition, soil formation, landscape cycle, idea of Davis and Penck, idea of Davis and Penck के बारे में पढ़ना है। जब हम लोग पढ़ेंगे, जब syllabus का जिक्र करेंगे, उस टाइम हम लोग देखेंगे कि क्या क्या चीज़ें हैं। हो सकता है मैं इस वीडियो में आप लोगों को कराऊं इस चैनल के माध्यम से सारे मेंस का भी portions. Composition, structure and stratification of atmosphere, अब इसमें आपको क्या है कि एटमॉस्फेयर के बारे में पढ़ना है, वायुमंडल के बारे में। नेक्स्ट है इंसोलेशन, जो हीट का इंसोलेशन कहाँ की ज़्यादा होता है कम होता है, हीट बजट के बारे में पढ़ना है। नेक्स्ट है horizontal and vertical distribution of temperature, inversion of temperature, जो आपका वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन है टेम्परेचर का, उसके बारे में पढ़ना है। एयर मासेस के बारे में पढ़ना है और फ्रंट्स के बारे में पढ़ना है, एयर मासेस एंड फ्रंट्स के बारे में, ट्रॉपिकल एंड टेम्परेट साइक्लोन के बारे में, evaporation and condensation, dew, frost, fog, mist and cloud and rainfall of types, rainfall के कितने टाइप्स हैं, इन सारी चीज़ों को पढ़ना। जब आप पढ़ेंगे, वायु पढ़ेंगे, वायु जो आपका आपका जो ये है तापमान के बारे में, तापमान और साथ ही साथ में वायुमंडल के बारे में जब पढ़ेंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा एटमॉस्फेयर में। क्लासिफिकेशंस ऑफ क्लाइमेट, क्लाइमेट के क्लासिफिकेशंस को देखेंगे और ये कोपियन और थ्रॉनवेट के द्वारा हम लोग देखेंगे इसको किस तरह से। उसके बाद ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में, ग्लोबल वार्मिंग के बारे में और क्लाइमेट चेंज का इफेक्ट के बारे में। ये तो समझिए कि आपका इन्वायरमेंट में भी काम करेगा ये टॉपिक। नेक्स्ट आपको बताना चाहेंगे, नेक्स्ट टॉपिक है आपका वो है हाइड्रोलॉजिकल साइकिल। यानी अब हम लोग जो है ओशनोग्राफी से पढ़ेंगे तो distribution of temperature and solutes in the ocean, sea, wave, tide, currents, ocean floor relief features, इसके बारे में पढ़ना है। ओशनोग्राफी में सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगा। बी सेक्शंस में क्या है कि physical and human geography of India में, इसमें स्ट्रक्चर्स पढ़ेंगे, रिलीफ पढ़ेंगे, physiography division, drain, drainage pattern जो है, ड्रेनेज सिस्टम, हिमालयाज के बारे में पढ़ना है और पेनिनसुलर इंडिया के बारे में पढ़ना है, ड्रेनेज सिस्टम के बारे में। नेक्स्ट है आपका Indian, Indian monsoon mechanism, onset and retreat, climate type, Koppen and tray, Trewartha के बारे में पढ़ना है। इसमें ग्रीन रिवोल्यूशंस और its impact on major crop in India and food food scarcity के बारे में पढ़ना है। यानी जो आपका ग्रीन रिवोल्यूशंस है उससे रिलेटेड और इसका क्या प्रभाव है इंडिया के बहुत सारे ऐसे मेजर क्रॉप्स में। नेचुरल वेजिटेशंस के बारे में पढ़ना है। नेचुरल वेजिटेशन जैसे फॉरेस्ट के टाइप्स पढ़ने हैं आपको, डिस्ट्रीब्यूशंस ऑफ फॉरेस्ट के बारे में, वाइल्ड लाइफ के बारे में पढ़ना है, कंजर्वेशन बायोस्फीयर रिजर्व्स के बारे में पढ़ना है जो आपका इन्वायरमेंट में भी आया है ये सब चीज़ें। Major type of soil, soils के कितने टाइप हैं और ये किसके अकॉर्डिंग क्लासिफिकेशन है, तो आई सी ए आर के अकॉर्डिंग है। एंड देयर डिस्ट्रीब्यूशन और इसके डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ है, सॉइल का डिग्रेडेशन के बारे में पढ़ना है और कंजर्वेशन के बारे में भी पढ़ना है। नेक्स्ट है नेचुरल हैजार्ड्स, जैसे फ्लड्स हो गया, ड्राउट हो गया, साइक्लोन हो गया और लैंडस्लाइड। ये आपको डिजास्टर मैनेजमेंट में भी है और ये आपको ज्योग्राफी में तो पढ़ना ही है कि कैसे होता है चीज़ें, पृथ्वी की आंतरिक संरचना के वजह से, ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से, इन सारी चीज़ें। उसके पॉपुलेशन ग्रोथ के बारे में है, डिस्ट्रीब्यूशन यानी ह्यूमन ज्योग्राफी के बारे में एंड डेंसिटी के बारे में, जिसमें age, sex ratio, rural urban composition. Next है पॉपुलेशन, इन्वायरमेंट एंड डेवलपमेंट, जनसंख्या, इन्वायरमेंट और डेवलपमेंट के बारे में पढ़ना है। नेक्स्ट है टाइप ऑफ सेटलमेंट, सेटलमेंट के टाइप कौन कौन से हैं, रूरल, अर्बन सेटलमेंट। अब ज्योग्राफी का अगर एन सी ई आर टी भी पढ़ रहे होंगे ट्वेल्थ क्लास तो वहाँ से सारी चीज़ें कवर कर सकते हैं आप। Urban morphology, functional classification of urban settlement, problem of human settlement in India, इसे क्वेश्चंस तो पिछले बार भी आए थे और आते रहते हैं ह्यूमन ज्योग्राफी से। नेक्स्ट है कि natural resources of India, development and utilisation, land resources के बारे में पढ़ना है। लैंड रिसोर्सेज को किस तरह से हम लोग यूटिलाइज कर सकते हैं एग्रीकल्चर के फॉर्म में, कौन-कौन से वहाँ पे मेजर क्रॉप्स लगा सकते हैं और कौन-कौन से मेजर क्रॉप्स हैं इंडिया में, इन सारी चीज़ों के बारे में पढ़ना है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वाटर रिसोर्सेज की बात है, तो यहाँ पे वाटर रिसोर्सेज आप देख रहे होंगे, वाटर रिसोर्सेज का जिसके availability and utilization of industrial and other purpose irrigation and scarcity of water, water resources को लेकर के ही आपको ज़्यादातर यहाँ पे पढ़ना है। Method of conservation of water, जिसे आपको रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम्स के बारे में बताया गया है, वाटर शेड मैनेजमेंट के बारे में आपको पढ़ना है, ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट के बारे में पढ़ना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आजकल वाटर का स्कैरसिटी तो बढ़ ही गए हैं, जिसकी वजह से ये टॉपिक इंपॉर्टेंट भी होता है कंटेम्प्रेरी इशू को देखते हुए। मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज, इसमें distribution and utilization of metallic minerals, जिसमें iron ore, copper, bauxite, manganese. B में है कि non metallic and conventional material minerals, coal, petroleum और नेचुरल गैसेस। हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी के बारे में बात करें और नॉन कन्वेंशनल रिसोर्स के बारे में बात करें, देखिए एक तो होता है रिन्यूअल और एक नॉन रिन्यूअल, तो इसी को आप लोग नॉन कन्वेंशनल और कन्वेंशनल रिसोर्सेज कहाँ गया, कन्वेंशनल रिसोर्सेज, कन्वेंशनल रिसोर्सेज या फिर मिनरल्स के बारे में बात कर सकते हैं। जैसे सोलर, यहाँ पे क्या कि रिन्यूएबल है, ये आपका जितना भी यूज़ करेंगे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। विंड हो गया, बायोगैस हो गया, उसके बाद आपका यहाँ पे there are distribution and conservation, और इसका डिस्ट्रीब्यूशन और कंजर्वेशन के बारे में भी बात करना है। नेक्स्ट है डेवलपमेंट ऑफ इंडस्ट्री। इंडस्ट्री का इंडिया में और झारखंड के प्रोस्पेक्टिव में भी आपको पढ़ना है कि किस तरह से यहाँ पे डेवलप हुआ। उसके बाद type of industry, factor, factors for industrial location, कोई भी इंडस्ट्री कहीं भी एस्टेब्लिश होता है तो उसके पीछे का लोकेशन किस तरह से डिजाइन होता है और क्यों वहाँ पे होता है आसपास में। उसके बाद pattern of settlement selected industry, जो भी पैटर्न होता है इंडस्ट्री का जहाँ पे सेलेक्ट किया जाता है, जैसे आयरन का, स्टील का, कॉटन का, तो वहाँ पे उसके नियर अबाउट में क्या चीज़ का प्रोडक्टिविटी होना चाहिए ताकि वहाँ पे उस तरह के आपको फैक्ट्री देखने को मिलेगा। Weber's theory, industrial locations and its relevance in the modern world, आज के डेट में जो मॉडर्न वर्ल्ड में किस तरह से इंडस्ट्री को सेटअप किया जाता है और किस जगह पे करना ज़्यादा रहेगा, क्योंकि लागत कोस्ट सारा चीज़ को देख करके ही किया जाता है। आगे है transport and communication and international trade, ये तीन वर्ड हैं यहाँ पे जिसमें आपको रोड पढ़ना है, रेलवे पढ़ना है और वाटरवे पढ़ना है। यहाँ पे है कि बेसिस द इंटरनेशनल ट्रेड, आपका जो आधार है इंटरनेशनल ट्रेड के आधार पर changing pattern of India's foreign trade, बहुत डायनेमिक टॉपिक है दोस्त ये सब, कि इंडिया का जो व्यापार है वो आज के डेट में किस तरह से चेंज हो रहा है इनके पैटर्न को इंटरनेशनल के आधार पर बात करें तो इंटरनेशनल जो ट्रेड हो रहा है उसके आधार पर। आगे है नेक्स्ट टॉपिक जो उसमें है क्या कि ज्योग्राफी ऑफ झारखंड और यूटिलाइजेशन ऑफ इट्स रिसोर्सेज, जो झारखंड का जो ज्योग्राफी है और उसका रिसोर्स का किस तरह से यूटिलाइज करेंगे उसके बारे में। तो geological history, land forms, drainage, climate, soil type, soil के जो टाइप्स हैं उसके बारे में पढ़ना है। उसके बाद forest, agriculture and irrigation, Damodar and Swarnarekha valley project. यहाँ पे तो इसके बारे में तो पढ़ना ही है, दामोदर घाटी परियोजना के बारे में और स्वर्ण रेखा घाटी परियोजना के बारे में। उसके बाद मिनरल्स रिसोर्सेज झारखंड का, और यहाँ पे क्या कह रहा है लास्ट में कि देयर एक्सट्रैक्शंस एंड यूटिलाइजेशन, इसका जो उत्खनन हो रहा है, इसका जो निकाला जा रहा है मिनरल्स को और उसका किस तरह से यूटिलाइजेशन किया जा रहा है, इसके बारे में पढ़ना, ये फर्स्ट टॉपिक है। नेक्स्ट अगर बात करें तो झारखंड का जो पॉपुलेशन है, population growth, distribution, density, tribal populations और their distribution, problem of tribes and tribe development plans, their customs, ritual, festivals, और यहाँ के क्या क्या फेस्टिवल्स हैं, रिचुअल फेस्टिवल्स हैं, इसके बारे में आपको जानना है। झारखंड का जो industrial and urban development, major industries, iron steel, cement industry, उसके बाद कॉटेज इंडस्ट्रीज, इसके बारे में आपको पढ़ना है। नेक्स्ट है pattern of urban settlement and population problem, जो आज के डेट में जो अर्बन सेटलमेंट हो रहे हैं और उसके उभरते हुए जो भी प्रॉब्लम है पॉपुलेशंस का, उसको उसके बारे में, सॉरी पॉल्यूशन यहाँ पे होगा, पॉल्यूशन प्रदूषण है, पॉपुलेशन लिख दिया हूँ, पॉल्यूशन होगा, एक सेकेंड, तो यहाँ पे जो है आपका पॉल्यूशन होगा, ठीक ना, सॉरी यहाँ पे पॉल्यूशन होगा, पॉल्यूशन प्रॉब्लम, क्योंकि अर्बनाइजेशन बढ़ रहे हैं तो पॉल्यूशन प्रॉब्लम भी आ रहा है देखने को। तो इन सारी चीज़ों को मैंने यहाँ पे बात किया। ये हमारा बिल्कुल पूरा का पूरा जो है टॉपिक है पेपर थर्ड का, क्योंकि पेपर थर्ड का आप तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले आप टॉपिक को देख लीजिए कि क्या-क्या आपको पढ़ना है, उसके बाद आप अपने अकॉर्डिंग फिर सारी चीज़ों को सेलेक्ट करेंगे और अपने नोट्स को बनाते हुए चलेंगे। तो इस वीडियो को यहाँ तक आपने देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप हमारे चैनल में फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी हिट कर लीजिए। हम नए वीडियो जब कभी अपलोड करें तो आपको इस नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you, thank you very much.